Viewing the data. अब हम क्या करेंगे, हमारी सेलेक्ट स्टेटमेंट का जो रिजल्ट है वो अब हम पीएचपी में प्रिंट करवाना चाहते हैं। तो पहले हम देखते हैं कि कौन सा रिजल्ट हम यूज़ करेंगे। सो ऐसे let's see new query, select asterisk from categories. ठीक है जी, ये हमारे पास what it is giving result, ये रिजल्ट दे रहे हैं। हम इसमें से ये तीनों एट्रीब्यूट उठाते हैं, अभी पिक्चर को नहीं हम उठाएंगे। So I say let select category ID comma category name comma description. Okay, ये यानी अगर आप क्यूरी करेंगे माई सीक्वल को, एस एम I S Q को, तो ये रिजल्ट आ रहा है हमारे को। हम अब पीएचपी में बात करेंगे, ये तो मेरा इंटरफेस है, यानी अगर आप हो सकता है आप P H P my admin use कर रहे हो या कुछ भी कनेक्टिविटी के लिए यूज़ कर रहे हो, तो क्योंकि मेरे आईडी की इंटेलिजे के अंदर ये सारा सपोर्ट करता है, मैं यहीं से क्यूरी कर रहा हूँ। अब मैं पीएचपी में ये चीज़ लाना चाह रहा हूँ कि थ्रू पीएचपी मैं रिट्रीव करूँ कि ये जो database के टेबल्स हैं इसका कुछ रिजल्ट मुझे दिखाना है। तो क्या करना होगा, मुझे यही क्यूरी वहाँ यूज़ करनी है। तो सबसे पहले तो हम आए आते ही हमने कनेक्शन ओपन किया, कनेक्शन स्ट्रिंग, ये काम आपको मस्ट करना है, ठीक है, और एट the end connection आपने ये काम, इतना काम लिख लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे हमने ये दोबारा देख लें, ये मैं इसको ज़रा मैक्सिमाइज कर रहा हूँ। कनेक्शन, ये आपको हर जहाँ पे भी database का यूज़ करना है ये आपने काम मस्ट करना है, ठीक है। अभी आगे चल के हम इसको जब प्रॉपरली पेजेस को कनेक्ट करेंगे तो हम ये भी काम कर सकते हैं, ये एक ही जगह हम इसको लिखें और इसे इंक्लूड करने हर पेज, हर पेज में, तो ये हम आगे चल के ये चीज़ देखेंगे कि ये भी एक टेक्निक होती है। ओके जी, अभी क्या कनेक्शन बना, सेम पिछले वाला जो लास्ट हमने कनेक्ट का किया था, तो मैं कनेक्ट की फाइल भी इंक्लूड कर सकता हूँ यहाँ पे, वो भी काम करेगी डायरेक्टली, बट अभी हम क्योंकि सिर्फ रिट्रीवल देख रहे हैं, हमारा फोकस वहीं पे होगा। कनेक्शन बना, अगर हमने देखा कि ये कनेक्शन में कोई एरर है तो फिर क्या करेगा वो आपको मैं एरर दे देगा। अदरवाइज़ क्या काम करना है, सबसे पहले हम एक वेरिएबल लेते हैं। फॉर एग्जांपल मेरा वेरिएबल है एसक्यूएल, इसको मैं ये वाली स्ट्रिंग दे देता हूँ, ये वाली क्यूरी दे देता हूँ। ओके, अच्छा, अब क्या करना है हमने, अब हमने कनेक्शन से कहना है मुझे ये क्यूरी रन करके मुझे रिजल्ट दो। तो you can declare one variable result is equals to, हमने अब कनेक्शन से बोला कनेक्शन डॉट क्यूरी को रन करो, क्यूरी और इसका हम नाम दे देते हैं जी एस क्यू एल, जो भी हमने नाम दिया है। अब होगा क्या, हमारे पास इस रिजल्ट वेरिएबल के अंदर डाटा आ जाएगा, ठीक है। वो अब हम चेक करेंगे कि क्या इसके अंदर डाटा अवेलेबल है या नहीं है, ये रिजल्ट वेरिएबल हमें ये चीज़ बताएगा। और उसके बाद हम एक एसोसिएटिव अरे इस रिजल्ट से रिट्रीव करके उसके थ्रू उसके अंदर उसे हम लूप करेंगे और प्रिंट करेंगे डाटा को। तो हम चेक करते हैं कि if result num रोज, अगर इसके अंदर कोई रोज हैं ग्रेटर देन ज़ीरो तो कुछ काम करे जो अब हम करवाना चाहते हैं। अदरवाइज क्या कहे, else no data, echo table is empty. Okay, तो ये अब हम काम करेंगे। और अभी हम ये कहते हैं for example table has data, table has data, तो बाद में हम इसको रिट्रीव भी करते हैं। तो let's see, view table has data, अब has data but where is data, वो अब हम चेक करते हैं कि ये डाटा है कहाँ पे। तो let's see, इसकी बजाय अब हमने क्या करना है, इस डाटा को हमने लूप करना है। ठीक है, इस डाटा को हमने लूप करने के बाद इसे प्रिंट करते जाना है। तो क्या है लूप, हम देख चुके हैं पहले लूप किस तरह काम करते हैं। हम कहते हैं जी रो वेरिएबल एक लिया, इसको हमने रिजल्ट सेट से, अब देखिए कनेक्शन से हमने रिजल्ट लिया, रिजल्ट से अब हम क्या करेंगे, हम कहेंगे fetch associative array, fetch associative ये इसका नाम है, फेच फंक्शन का नाम है, fetch underscore A double S O C. हमने कहा कि जब तक इसको यहाँ से डाटा मिलेगा क्या करता जाए, कुछ हमने काम राइट now हम करते हैं कि इको करें। क्या इको करना है, अभी कैटेगरी की मैं लिस्ट इको कर रहा हूँ। तो रो के अंदर, रो क्योंकि एसोसिएटिव अरे है तो आपको पता है एसोसिएटिव अरे हम इस नामों से, यानी कि उसका अरे का नाम लिखते हैं ये रो, और उसके बाद हम उसका नाम दे देते हैं उस अरे का एलिमेंट का जो हमने रिट्रीव करना है। तो ये किस चीज़ की अरे बनाएगा, ये category ID, category name and description की अरे इस रो वेरिएबल में होगी। So I can say echo category name, और उसके बाद हम इसको कंकैटिनेट करते हैं, यानी एक नाम लिखने के बाद ब्रेक लगाता हूँ मैं, बी आर का टैग बी आर। तो ये देखें जी, ठीक है। अब क्या होगा, ये लूप किया, इस रो में से सिर्फ ये कैटेगरी नेम लेके आया और break one by one name print करता जाएगा जब तक इसके अंदर डाटा अवेलेबल है। So let's see, uncall what is saying undefined fetch का I think कुछ गलत लिखा है मैंने, सॉरी, ये dot, this is not like this. So ये जिसने इसके नाम थे इसने प्रिंट कर दिए हैं, ठीक है जी। ये हमारा एक सिंपल सा, अ, जो है वाइल लूप के थ्रू हमने डाटा को रिट्रीव कर लिया है। अब हम इसको डाटा एच टी एम एल के टेबल की फॉर्म में लिखना चाह रहे हैं। अब हम वो टेक्निक चेक करते हैं कि कैसे हम इस रिजल्ट को database के H T M L form में प्रिंट करेंगे। Let's see this. इसमें क्या हमारा लूप ऐसे ही होगा जो हम काम कर रहे हैं। अब हमने यहाँ पे एच टी एम एल का जो टैग है वो लिखना है।
टेबल का टैग। तो टेबल का टैग क्या है, ये आपको पता है कि टेबल अगर मैं इस लूप से बाहर लिखूँ टेबल, आपको just recall the table, table और यहाँ पे ये टेबल है हमारे पास और इसमें होगा टेबल हेड, टेबल रो और हम कहते हैं जी table heading T H I D, T H name and T H category. Okay, उसके बाद क्या है जी हमारे पास table body, T body, then we have T R, T D में कुछ वैल्यू आएगी, कुछ भी जो डी डी बी से आएगी। अभी आपको मैं ये शो करता हूँ कि कैसे हम इसको डायनेमिक करेंगे। T D some value and T D some value. Okay, होगा, होता क्या है, ये हमारा स्टैटिक चीज़ है ये वाली, यानी कि ये इतना हमारे पास तो आना है ऑल द टाइम टॉप पे। ये जो अंदर वाला रो है ना, ये रिपीट होती है, ये रो, ये रो आपकी रिपीट होंगी हर इस लूप के साथ कि जैसे ही एक हो, एक रो, एक डाटा, दूसरा डाटा, तीसरा data, so it will be like that. तो अब हम देखते हैं कैसे हम ये काम करेंगे। ये लूप नहीं होना तो इट मीन्स कि अगर हम ये चेक करेंगे कि इफ़ अगर कनेक्शन, सॉरी, अगर इसके पास रिजल्ट है तो पहले तो टेबल बनाए ना भाई। अगर रिजल्ट है तो सबसे पहले क्या करें, ये टेबल वाला काम करें यहाँ तक, टी हेड टी बॉडी तक, हमें पता लग गया रिजल्ट इसके पास अवेलेबल है। तो क्योंकि पीएचपी है तो हम पीएचपी का टैग वहाँ से क्लोज करके ओनली एचटीएमएल लिखेंगे हम यहाँ पे, PHP this one table. अब क्या करेंगे, जैसे ही ये वाला काम स्टार्ट होगा हमारा, वन मिनट, जैसे ये सारा काम हो जाए तो देन इसके बाद हम कहेंगे जी अब आप इस काम को भी क्लोज करिए, जो हमने टी बॉडी का टैग है इसके क्लोज करें। इसको अब हम नहीं छेड़ेंगे ये वाले को, इसको बाद में हम देख रहे हैं डायनेमिक कैसे करेंगे। तो लूप के अंदर यानी लूप ख़त्म होने के बाद हम यहाँ पे आए एंड वी से दिस वन। अब क्या होगा, टेबल हमने बना लिया, ठीक है, उसका टी हेड सारे हेडर भी इसके बता दिए, and then we can say या अब आया यहाँ पे काम सारा। ये जो रो है इसने होना है रिपीट इस रो से, तो इस जिसने रिपीट होना है उसे उस रो को हम लिखेंगे लूप के अंदर। सो, इसके क्लोज करें पीएचपी के वाले टैग को and then we say here PHP ठीक है, अब यहाँ पे ये चीज़ लिखें तो क्या होगा, यहाँ पे ये जितनी हमारे पास रो का हमारे पास हो गया, रो की इसकी लेंथ होगी, साइज़ होगा, उतनी बार टी आर का टैग प्रिंट हो जाएगा। तो क्या है, डाटा किसमें पड़ा हुआ है, रो में। सो वी से यहाँ पे हमारे पास पी एच पी का एक ये चीज़, या तो इको कर लें इसको, इको इसका नाम क्या है, रो सब सिंगल में जाके ये नाम दें आप कैटेगरी आईडी, तो फर्स्ट में ये लिखा आ गया, then copy it, second category name, third description. ठीक है, अब हम देखते हैं इसको, सम एरर को, ठीक है, अब ये देखें यहाँ पे क्या कह रहे हैं, लाइन 44 पे करली ब्रेसेस अनएक्सपेक्टेड आई है। Let's see what is missing, line 44, ये है जी line 44, why it is unexpected, I did something wrong here, let's see. ये लूप हमारा स्टार्ट हुआ, then we have, is it, uh, this tag is yes, uh, PHP, are we okay with this? ये ठीक है, इसमें कोई इशू तो नहीं होना चाहिए। Row category, let's see again, या सेमीकोलन मिसिंग था। तो ये अब आप देख सकते हैं कि टेबल है। अब जो ये टेबल आ गया है, ये हमारे पास एक सिंपल सा टेबल है। हम इसका बूटस्ट्रैप का यूज़ कर सकते हैं, इसको ज़रा खूबसूरत बना सकते हैं। वो उसका क्या तरीकाकार है, दैट, that will see. लेकिन अगर आपने देखना है बूटस्ट्रैप का कोर्स, तो आप यहाँ पे बूटस्ट्रैप का कोर्स जाके चेक कर सकते हैं टेबल्स को किस तरह हम जो है वो यूज़ कर सकते हैं बूटस्ट्रैप के ज़रिए, सेम डाटा। तो यहाँ बूटस्ट्रैप का कोर्स अवेलेबल है। यहाँ पे आप टेबल को यानी कि इसके ऊपर सी एस एस किस तरह अप्लाई करेंगे, आप यहाँ पे बूटस्ट्रैप अप्लाई कर सकते हैं। बट आगे इसका जैसे ही हमारा बेसिक ख़त्म होगा तो मैं इसकी कंप्लीट एग्जांपल विद बूटस्ट्रैप वो आपको शो करूँगा किस तरह ये काम करते हैं। तो अभी हमने देखा, इसको दोबारा रिपीट कर लेते हैं। कनेक्शन ओपन किया, यहाँ पे हमने एसक्यूएल स्टेटमेंट लिखी, उसके बाद हमने कहा कि जी कनेक्शन से कहा कि हमें क्यूरी से रिजल्ट रिटर्न कर दो। अब हमने चेक किया अगर इसके पास डाटा अवेलेबल है तो फिर क्या करे, टेबल करे, टी हेड ये आईडीज़ बता दे जो आपने देने हैं। देन हमने लूप किया एसोसिएटिव अरे को, और वो जो रोज़ है जितनी बार हमने प्रिंट करनी है एक टाइम लिखेंगे, वन टाइम आएगी और बार बार आपकी ये लूप के through next row next row उसको प्रिंट कर देगा। And then after closing this one, जैसे ही ये क्लोज हुआ वाइल आपने टी बॉडी भी क्लोज कर दी एंड टेबल भी क्लोज कर दिया। तो और अभी हम फिलहाल के लिए ये काम कर सकते हैं कि टेबल को फॉर एग्जांपल ऐसे स्टाइल्स पे अप्लाई करते हैं, border one pixel solid black and what else. Okay, इसको देखते हैं, is it working. Table border one पहले करते हैं इसको, border is equals to one, border, okay, ये इसका बॉर्डर आ गया। बाकी इसकी आप एच टी एम एल की सारी प्रॉपर्टीज़ वगैरह इसके अंदर सेट कर सकते हैं, क्योंकि को इसका फोकस नहीं है एच टी एम एल के ऊपर, एच टी एम एल की इसको स्किन अप्लाई करना, एच टी एम एल की इसके ऊपर स्टाइल अप्लाई करना। सो हमारा फोकस है ये कि हम डाटा रिट्रीव कर रहे हैं via P H P. So next हम देखते हैं कि ये तो था फुल तमाम कंप्लीट एक आपने टेबल का सारा डाटा प्रिंट किया। अब हम ये देखते हैं कि अब हमने एक सिंगल रिकॉर्ड कैसे प्रिंट करना है।